दोस्तों ये कहानी उस समय की है जब पूरी दुनिया में एक अजीब सा वाइरस फैलने की वज़े से सिर्फ कुछी लोग बचे थे जो सर्वाइफ कर पा रहे थे और इनी में से एक परिवार था जिसमें सिर्फ लड़कियां ही रहती थी लेकिन इस परिवार की जिंदेगी तब बदल जाती है जब इन में से एक लड़की एक अजनबी को अपने घर ले आती है तो दोस्तों कहानी शुरू होती है और हमें कयामत के बात की दुनिया को दिखाये जाता है यहाँ पर हमें रेगिस्तान के बीच में बने एक ग्लास हाउस को दिखाये जाता है और यह एक मातर ऐसी जगह है जहां अभी तक हरियाली बची है इसके बाद हमें एक आदमी को इस Glass House के पास आते हुए दिखाये जाता है जिसे जल्दी ही कोई गोली मार देता है इसके बाद हम उस Glass House के अंदर रहने वाले परिवार को देखते हैं जिन में तीन भेने रहती थी जिनका नाम अंडी मंडी संडी था वो उस आदमी के शरीर को अंदर ले आती हैं जिसके बाद वो उसके शरीर के सारे अंजर बंजर निकाल कर बाकी के बचे समान को अपने गाडन में दफना देती हैं इसके बाद हमें यहाँ पर उनके चूते भाई पपू पत्री को दिखाये जाता है जो कि यहाँ पर बैठा सोच रहा होता है कि भेन चूट मेरा दोस्ट जोगिंदर जहरीला सही कहता था कि अभी भी वक्त है रशिन को बजा ले नहीं तो अगर दुनिया खत्म हो गई तो कोई नहीं बचेगा काश मैंने उस वक्त उसकी बात माल ली होती इसके बाद हमें बताये जाता है कि पपू पत्री बाहर की जहरीली हवा से संक्रमी तो चुका है जिस वरे से उसने अपनी कुछ यादों को खो दिया है इसके बाद ये दोनों भाई बैन अपनी मा के पास आते हैं और उन्हें उस आदमी के बारे में बताते हैं जिसको उन्हें ने मार कर गार दिया था इस पर उनकी माउने कहती है कि इनका राजू नाम का एक और भाई था जो कि कई सालों पहले घर छोड़ कर भाग गया था अभी हां पर ये सबी घर वाले मिलकर कुछ अजीब सा रिच्वल करते हैं जो कि इनकी यादों को ताजा रखने में इनकी मदद करता है अब अगले दिन अंडी जंगल में पहरा दे रही होती है तब ही उसकी नजर एक और अजनभी पर पढ़ती है जो कि उसके पास ही आ रहा था और बेहोश होने से पहले वो अपना मास्क उतार देता है अभी हां पर अंडी उसे मारने की बज़ाए उसे गलास हाउस के अंदर ले जाने का फैसला करती है फिर जब ही सब उसकी मा को पता चलता है तो वो काफी गुसा होती है और उन्हें कहती है कि जल्दी से उस बज़ी वाले को मार कर फैंक दो लेकिन अब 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 अदमी उनके साथ ही रहे क्योंकि अब इनको भी कोई ऐसा चाहिए था कि घायल आदमी के पैरों पर टांके कैसे लगाये जाते हैं फिर अम देखते हैं कि रात में पपू पत्री की मा उसे बिस्तर से बान दिया करती थी क्योंकि उससे रात को मजदूरी वाले सपने आते थे लेकिन जब अगली सुबे पपू पत्री की आँख खुलती है तो वो ये देखकर हैरान हो जाता है कि रात को उसकी पिछकारी ने सारा पानी उसकी पैंट में ही छोड़ दिया अब क्योंकि पपू पत्री का ये काम रोचका बन चुका था इसलिए उसकी गिली चादरे साफ करते करते उसकी बहने काफी परेशान हो चुकी थी फिर अगली सुबे वो तीनों उस आदमी की पट्टियां बदलती है जिस दुरन जब मंडी पानी लेने के लिए जाती है तो अंडी उस आदमी को घुरने लगती है क्योंकि उसने पहली बार इतने बड़े हतियार वाले किसी आदमी को देखा था कुछ देर बाद उस आदमी को भी होशा जाता है और वो उनसे पानी मांगता है तब ही अंडी उसे पानी देती है और उसे कोई भी चाला की न करने को कहती है वहीं जब मां को पता चलता है कि वो आदमी जाग गया है तो वो उसके पास पूश्टाच करने आती है अब यहां पर उस आदमी को अपना नाम तो याद नहीं होता लेकिन वो कहता है कि मैं शहर से आया हूँ वो बताता है कि बाहर सब कुछ तबाओ चुका है और जादतर लोग अपनी याद दाश खोकर पागल हो चुके है अब पपू पत्री भी उस आदमी के आने से खुश नहीं था लेकिन अंडी उसे यकीन दिलाती है कि वो आदमी बिल्कुल भी खतरनाक नहीं है फिर अगले दिन मा संडी से कहती है कि तुमने दो दिन पहले जिस आदमी को दफनाया था उसे बाहर निकालो और उसके शरीर को वार्निंग के रूप में घर के बाहर लटका दो अब उनकी ये बाते सुनकर उस अजनभी की फटकर 464 हो जाती है कि कहीं भेन भी उसे भी काटकर लटका ना दे खैर अगले सीन में संडी उस आदमी की बाड़ी को चेतावनी के रूप में अपने घर के बाहर लटका देती है इसके बाद अंडी उस आदमी से मिलने के लिए आती है और उसे वहाँ पर उगने वाले कई तरह के फल और सबजियां दिखाती है क्योंकि यहाँ पर अंडी इस आदमी को पटाना चाती थी इसी दुरुन जब वहाँ पर संडी आती है तो अंडी उसे वापस भेश देती है क्योंकि सबसे पहले वो अपना खाता खुलवाना चाती थी इसके बद अंडी अपनी भेहन को समझाती है कि देख भेहन उस आदमी पर इतना भरोसा मत कर क्योंकि एक्सर भरोसे वाले ही भूसे वाले निकलते हैं और ये तेरे लिए खतरनाक साबित हो सकता है लेकिन अंडी उसकी बातों पर ध्यान नहीं देती फिर एगले दिन हम संडी को देखते हैं जो उस आदमी से पूछती है कि तुम मुझे बताओगे कि घुड़ा कैसा दिखता है तभी वा आदमी उसे कहता है कि रुख मैं अभी तुझे पैंट खोल कर अपना काला घुड़ा दिखाता हूँ लेकिन फिर वो अपना मन बदल लेता है और उसे कहता है कि तुम मुझे चाकू ला कर दो मैं तुमें लकडी का एक घुड़ा बना कर दिखा दूँगा तभी उसकी बात मान कर संडी बगीचे में जाकर अपनी भेनों से चुपते चुपाते एक चाकू उठालाती है फिर जब वो आदमी लकडी का घुड़ा बना रहा था तभी उसे पपू पत्री भी देख रहा था इसके बाद वो आदमी पपू पत्री को सिखाता है कि घुड़े के टुकडो को कैसे जोड़ना है जिस पर पपू पत्री भी वैसा ही करता है लेकिन फिर वो ऐसा करना ही पाता तो वो गुसे में वहाँ पर तोड़ फोड़ करना शुरू कर देता है और कहता है कि भेंड़ सुट मुझसे नहीं होता ये सब बक्त दी मुझे तो बस बजाने के लिए एक रश्यन दे दो तब ही अपने भाई का पागलपन देखकर अंड़ी उस आदमी को खोल देती है ताकि वो उसके भाई को कंट्रोल कर सके तब ही ये सब देखकर उसकी मा को भी यकीन हो जाता है कि ये अजनभी उनके लिए खत्रा नहीं है और इसलिए अब वो उसे भी अपने परिवार में आजादी से रहने देने का फैसला करती है फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि रात हो जाती है और वो आदमी अंड़ी से मिलने उसके कमरे में जाता है यहाँ पर अंड़ी उसे राजू कहकर बुलाती है इस पर वो आदमी कहता है कि नहीं मैं राजू नहीं हो सकता क्योंकि मैं तुमको अपनी बहन नहीं मानता और नहीं मैं तुमारे लिए ऐसा महसूस करता हूँ फिर अगले दिन अंड़ी उस आदमी को ब्रश लाने के लिए कहती है इसके बाद जब वो ब्रश लेने जाता है तो वो वहाँ पर संड़ी को देखता है जिसके हाथ में एक मैमोरी बॉक्स था अब संड़ी यहाँ पर उस आदमी से काफी नाराज थी क्योंकि उसने उसकी दोनों भेनों के साथ तो काफी समय बिता लिया था लेकिन उस पर वो अभी तक थूका भी नहीं था फिर अगले सीन में उनकी माउस अजनबी से मिलने के लिए आती है और उसे कहती है कि आदमी इतने शरीफ कभी नहीं होते क्योंकि वो भेन के लिए हमसे कुछ ना कुछ चाते ही है और मुझे लगता है कि तुम भी हमसे कुछ ना कुछ चाते हो शायद तुम अंडी के साथ मजदूरी करके उसे प्रेगनेंट करना चाते हो वो उसे कहती है कि तुम उसे बजा तो सकते हो पर ये याद रखना कि अगर तुमने उसे बजाया तो तुम्हें मुझे भी बजाना पड़ेगा फिर अगरे दिन हम मंडी को देखते हैं जोकी गाडन में उस आदमी और अपनी बहन अंडी को दबा दबा कर मजदूरी करते हुए देखती है अब उन्हें ऐसा करते हुए देख उसकी बिल्ली भी गीली होने लगती है और तबी उसे कुछ याद आता है वो याद करती है कि उसने अंडी को अपने भाई राजू के साथ भी धुआदार मजदूरी करते हुए देखा था और यहीं से हमें पता चलता है कि अंडी उस आदमी का नाम राजू ही क्यो रखना चाती थी तबी मजदूरी करते समय जब उस आदमी की नजर मंडी पर बढ़ती है तो वो वहाँ से भाग जाती है फिर बाद में वो आदमी मंडी के पास आता है और उससे बात करने की कोशिश करता है लेकिन यहाँ पर मंडी उसे धमकाने लगती है कि बढ़ी के मैं तेरी सारी चाले समझ रही हूँ पर यह याद रखना कि तू मुझे कभी नहीं बजा सकता मंडी उसे बताती है कि अंडी पहले से ही दिमाग से पैदल है इसलिए उसे कुछ फरक नहीं पड़ता कि उसके खेत में कौन मजदूरी कर रहा है फिर यह कहकर जब मंडी वहाँ से चली जाती है तो उस आदमी को वहाँ पर मंडी का वो बॉक्स मिलता है जिसमें उसे उसका एक नेकलेस भी मिलता है अब यह देखकर उसे एक आईडिया आता है वो उसका नेकलेस चुरा लेता है और सभी से कहता है कि उसे यह नेकलेस उसकी मा ने बचपन में दिया था अब उसकी यह हरकते देखकर संडी भी समझ जाती है कि यह लोग जिसे भरुसे वाला समझ रहे है वो साला भॉड़ी वाला है वो सभी से कहती है कि यह आदमी गदार है लेकिन तभी अंडी उस आदमी का बचाव करते वे कहती है कि मंडी तो इस आदमी से हमेशा जलती रहती है क्योंकि वो उसकी लेना जो नहीं चाता अब ये सुनकर उसकी मा अंडी पर गुसा करने लगती है और उसे कहती है कि तुम सभी भेहनों में सबसे बड़ी थी इसलिए मुझे तुम पर जादा भरोसा था लेकिन जबसे तुमने अपने भाई राजू से ही अपनी पिंकी पिटवाई है तब से तुमने हमारी सारी उम्मीदे तोड़ दी हैं अब जेसे ज야से दिन बीटते जाते हैं वो आदमी उनका और भरोसा जीतने के लिए उनकी मा से उसको और काम देने को कहता है लेकिन इस पर मा उसे कहती है कि तुम चिंता मत करो तुम वैसे भी यहाँ पर कुछी दिनों के महमान हो इसके बाद मा अंडी से कहती है कि तुम्हें हमे या उस अजनबी में से किसी एक को चुनना होगा क्योंकि हमारे पास जो पेड़ पोदे हैं वो अब जादा लोगों के लिए ऑक्सीजन नहीं बना सकते अभी सुनकर अंडी परिशान हो जाती है क्योंकि वो उस आत्मी को भी खोना नहीं चाती थी इसलिए वो उसे कहती है कि अगर तुम यहां से चले जाओगे तो मैं भी तुमारे साथ जाओंगी इसके बाद हम पपू पत्री को देखते हैं जो कि मंडी के बिस्तर पर चड़कर उसके साथ मजदूरी करने की कोशिश करता है लेकिन तबी मंडी उसे रोख देती है क्योंकि अभी उसका ये सब करने का मूड नहीं था फिर जब इसके बारे में उस अजनबी को पता चलता है तो वो मंडी से कहता है कि तुम्हें अपने चूतिय भाई की देखबाल करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि उसे भी अपनी ठरक मिटाने का पूरा अधिकार है फिर एगले दिन वो आदमी उनकी मां से मिलने जाता है और उसे कहता है कि पपू पत्री चूतिया होता जा रहा है कल ही उसने अपनी बहन को रगड़ने की कोशिश की इसलिए तुम्हें मेरी जेगे उसे बाहर बेजना चाहिए लेकिन उसकी मा पने बेटे पर उस अजनबी से ज़्यादा भरोसा करती थी इसलिए वो उसकी बात नहीं मानती फिर कुजदर बात रात हो जाती है और वो अजनबी फिर से उनकी मां से मिलने आता है उनकी मा को लगता है कि शायद वो अपना हतियार पीछे से डालेगा लेकिन तबी वो आदमी उसकी मा को पकाड़ लेता है और उसका गला घोट कर उसे मा डालता है इसके बाद वो आदमी उसकी बोड़ी को पपू पत्री के पास जाका रख देता है ताकि लोगों को ये लगे कि उसे पपू पत्री ने मारा है लेकिन ये सब देखकर पपू पत्री डर जाता है और उस आत्मी पर हमला कर देता है तबी उनकी आवाज सुनकर सभी बहने वाहां पर पहुँच जाती है और ये जानकर रोने लगती है कि उनकी मा मर चुकी है फिर जब सभी लड़के अपनी मा का फ्यूनरल कर रही होती है तो इसी दोरन वो आदमी पपू पत्री को बान देता है जिसके बाद वो घर की खिड़कियां खोल देता है ताकि पप्पू पत्री अपनी सारी यादश्ट भूल जाए वो उसे कहता है कि मैं तुमें ये याद रखने बिल्कुल नहीं दे सकता कि उस बुढिया को मैंने मारा है फिर वो जनभी उसे ही हाँ पर ये भी बताता है कि मुझ पर इस वाइरस का कोई असर नहीं होता इसलिए मैं अपनी यादश्ट नहीं बूल सकता वहीं दूसरी तरफ अंडी उस बॉक्स को देखने लगती है और उसे ये देखकर वो टाइम याद आता है जब वो जंगल में पहरा दे रही थी फिर जब उसने देखा कि एक आदमी उसके पास आ रहा है तब उसने उसे मार दिया था लेकिन जब वो उसका चहरा देखती है तो वो काफी डर जाती है क्योंकि वो आदमी उसका भाई राजू था अब अपने भाई को मारने की दुख में अंडी इतना ज़्यादा पागल हो गई थी कि उसने अपने मास्क को ही उतार दिया था जिससे उसकी सारी यादे मिट गई थी फिर जब अंडी इस बारे में मंडी को बताती है तो मंडी उसे कहती है कि उसे इस बारे में पहले से ही पता था लेकिन अपनी बहन की जान बचाने के लिए उसने ये राज राजी रखा अब भी सुनकर अंडी को बहुत ज़दा दुख होता है और वो अपनी जबुरी यात को भुलाने के लिए बाहर जाना चाती थी तो वो काफी खुश लग रही थी जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो उदर मंडी यहां पर दुखी थी क्योंकि ये जगे धीरे-धीरे उनकी याददाश्ट को भुला देगी और सिर्फ वो ही यहां पर अकेली बचेगी जिसे सब कुछ याद रहेगा लेकिन तबीवाद में उससे सहरा देते हुए कहता है कि मुझे भी तुमारी तरह सब याद रहेगा जिसके बाद वो दोने एक दूसरे के पास आते हैं और एक दूसरे को चूसने लगते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि मंडी अपनी मा की जगे ले लेती है और इस घर की मुखिया बन जाती है जिसके बाद वो अजनबी राजू बन जाता है और अंडी अब मंडी बन जाती है वहीं संडी मंडी की बेटी बन जाती है और पपू पत्री उन सभी का भाई बन जाता है अब जैसे जैसे दिन बीटते जाते हैं अंडी भी अब राजू की तरह बिना मास्क पैने ही बाहर घूमने लग जाती है फिर एक दिन पपू पत्री अचानक से ही जमीन खोथता है और उसे वहाँ पर अंडी और संडी के नेकलेस के साथ दो कंकाल मिलते हैं जिससे हमें पता चलता है कि मा नहीं हाँ पर पहले रहने वाले लोगों के नाम और नेकलेस को संभाल कर रखा था जिसके बाद उसने नए लोगों को उनकी पहचान दे दी वहीं वो आदमी भी चुपके से पपू पत्री को देख रहा होता है फिर जब वो वहाँ पर देखता है कि एक आदमी उनके पास आ रहा है तो वो अपनी बंदुग उस पर तान देता है लेकिन तभी वो अपना मन बदल लेता है और उस बंदुग को पपू पत्री पर तान देता है क्योंकि यह पपू पत्री का दिमाग सड़ चुका था इसलिए वो उसे मार कर इस नए आदमी को पपू पत्री बनाना चाता था दरसल दोस्तो उस फैमली का ये कॉंसेप्ट था कि जो भी यहां पर अपनी यादश को भुला देगा उसे मार कर किसी नए इंसान को उसकी पहचान दे दी जाएगी इसलिए ये जो फैमली थी वो भी कोई असली फैमली नहीं थी क्योंकि यहां पर रहने वाले सबी लोग अलग-अलग थे और उन्हें भी पुराने लोगों की पहचान दी गई थी और इसी के साथी ये कहानी यहीं खत्मो जाती है